ना की जबकि यही फैसला बहुत पहले ले लेना चाहिए था केंदर की सरकार को जिसके लिए देश के समस्त किसानों को हारदीक बधाई इसके साथ ही यदि ये फैसला केंदर सरकार काफी पहले ही ले लेती तो देश अनिक उप्रकार के जगड़े वे जंजट आदी से बच जाता है लेकिन अभी भी किसानों को उनकी उपज का समर्थन हूले देने समंदी राष्टे कानून बनाने की एक खास मांग भी इनकी एक खास मांग भी अधूरी पड़ी है जिसके लिए BSP की मांग है कि केंदर सरकार आने वाले संसत के सीद कानिन सत्र में इस समंद में कानून बना कर किसानों की इस मांग को भी जरूर सविकार करे इतना ही नहीं बलकि BSP की सुरू से ये मांग रही है कि खास कर खेती किसानी वे किसानों के मामले में कोई भी नया कानून बनाएं से पहले उनसे सलावे परामर साधी जरूर करना चाहिए चाहिए तो स्टेट गवर्मेंट बनाएं चाहिए सेंटर गवर्मेंट बनाएं किसानों को लेकर उनकी खेती किसानों को लेकर तो कोई भी कानून बनाते कोई नया कानून लाते हैं तो केंदर और राज्यों की सरकारों को चाहिए कि किसानों से वो विचार विमर्ष जरूर करें ताकि किसी भी गैर जरूरी विवास से देश को राज्यों को भी बचाया जा सकें एक बाल फिर से देश के किसानों को उनके संगर्ष के जरिए इस जीत को हासिल करने के लिए उन्हें मैं तह दिल से हादिक बधाई एब हम सुब कामनाई देती हूँ लेकिन आज मैं खास तोड़ से केंदर की सरकार से ये भी कहना चाहूंगे कि किसानों की संदूलन के दुरान तो जो किसान शहीद हो गए हैं तो केंदर की सरकार ने तीन किसान ये तीन जो किर्शी कानून है किसानों के उनको वापिस तो ले लिया है लेकिन इसके साथ साथ हमारी पार्टी की केंदर की सरकार से ये भी पुर्जोर माग है कि इस अंदोलन के दुरान जो किसान शहीद हो गए हैं तो केंदर की सरकार उनको उचित आर्थिक मदद दे और उनके परिवार में से एक सदस्य को सरकारी नोकरी जरूर दे ये भी हमारी पार्टी की केंदर की सरकार से मांग है जब उन्होंने तीन किर्शी कानून वापिस ले लिए तो इसको भी इनको इस मांग को भी हमारी पार्टी के इस मांग को भी सविकार कर लेना चाहिए साथ ही आज कार्थिक पूर्णमा पर्व गुरु नानक देव जी की जनती की भी मैं सबी देश वास्यों को हर्दिक बधाई एवं सुब कामनाई भी देती हूँ धन्यवाई